Government engineering college Munger का स्थापना Bihar सरकार के महत्वाकांक्षी योजना सात निश्चय योजना के तहत वर्ष दो हज़ार उन्नीस में किया गया था। यह college Bihar राज्य के Munger जिला में अवस्थित है, जो कि अपने गौरवशाली इतिहास और सांस्कृतिक विरासत के लिए पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है। करीब दस एकड़ में फैला यह college प्राकृतिक छटाओं से भरपूर है। आसमान से बातें करते इसकी भव्य और आकर्षक इमारतें काफ़ी मनमोहक और अति शोभनीय हैं। इस महाविद्यालय का नींव पच्चीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को रखा गया था, जो कि पच्चीस मई दो हज़ार बाईस में पूर्ण हुआ। Bhalotia and sons construction company के द्वारा इस महाविद्यालय का निर्माण कार्य करीब दो वर्ष आठ महीनों में पूरा कर लिया गया। तदुपरांत पच्चीस मई दो हज़ार बाईस को Bihar के तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार के द्वारा वर्चुअल मोड में इस महाविद्यालय का विधिवत उद्घाटन किया गया। पूर्व में यह महाविद्यालय आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी के अधीनस्थ था, परंतु वर्ष दो हज़ार तेईस से यह महाविद्यालय Bihar engineering यूनिवर्सिटी के अधीन हो गया। The mission of Government Engineering College Munger is to develop professionals that are ethically upstanding, socially progressive and capable of cooperating across cultural boundaries. There are total five branches in Government Engineering College Munger. Civil Engineering with total intake of one hundred twenty students, Electrical Engineering with a total intake of sixty students, Mechanical Engineering with a total intake of sixty students, Computer Science and Engineering, Artificial Intelligence with a total intake of sixty students, Computer Science and Engineering, Data Science with a total intake of sixty students, सभी ब्रांचों की पढ़ाई हेतु अलग अलग वर्ग कक्ष एवं प्रयोगशाला की समुचित व्यवस्था की गई है। विभिन्न ब्रांचों के छात्र एवं छात्राओं का मार्गदर्शन अनुभवी एवं योग्य असिस्टेंट प्रोफेसरों के द्वारा किया जाता है, जो कि हाल ही में Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा नवचयनित हुए हैं। सभी ब्रांचों के लिए इनकी संख्या भी पर्याप्त है। ये सभी शिक्षक कर्मयोगी के भांति अपने बच्चों के स्वाभिमानी, स्वावलंबी, कुशल कारीगर और सफल बनाते हैं। महाविद्यालय के मध्य भाग में प्रशासनिक भवन अवस्थित है, जिसमें बारह से ऊपर वर्ग कक्ष की व्यवस्था की गई है एवं अलग-अलग प्रयोगशालाओं की भी समुचित व्यवस्था है। प्रशासनिक भवन के ही अंदर वातानुकूलित सेंट्रल लाइब्रेरी की स्थापना की गई है, जिसमें पाँच सौ छात्र एवं छात्राएं इत्मीनान से बैठकर अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। प्रशासनिक भवन के दक्षिण पूर्व भाग में बालक छात्रावास अवस्थित है, जिसकी क्षमता लगभग तीन सौ तक आंकी गई है। प्रशासनिक भवन के ठीक पश्च भाग में बहुत बड़ा और खूबसूरत खेल का मैदान है। प्रशासनिक भवन के दाहिनी ओर बालिका छात्रावास स्थित है, जिसकी क्षमता लगभग दो सौ के करीब आंकी गई है। प्रशासनिक भवन के ठीक दक्षिण पूर्व भाग में छात्रों के मनोरंजन एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम के आयोजनार्थ एक भव्य ऑडिटोरियम का निर्माण करवाया गया है और यह ऑडिटोरियम अत्याधुनिक सुविधाओं से परिपूर्ण है। इसकी क्षमता करीब चार सौ से पाँच सौ के करीब है। राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय Munger के छात्र एवं छात्राएं विभिन्न क्षेत्रों में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा चुके हैं। विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में यहाँ के छात्र अपनी सफलता का परचम लहरा चुके हैं। शिक्षा के साथ साथ यहाँ के बच्चे खेल कूद में भी अव्वल रहे हैं। हाल ही में एम I T Muzaffarpur में आयोजित उमंग प्रतियोगिता के यहाँ के बच्चों ने अपना उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। हाल ही में स्थापित होने के बावजूद यह महाविद्यालय बहुत जल्द ही अपनी ऊंचाइयों की प्रकाष्ठा पर पहुंच चुका है, जो इस महाविद्यालय परिवार के लिए गौरव का विषय है। अंत में पूरे college परिवार के मंगल कामनाओं के साथ यह महाविद्यालय लगातार उन्नति एवं विकास के पथ पर अग्रसर होता रहे और पूरे महाविद्यालय परिवार को पूर्व की भांति गौरवान्वित करता रहे, यही हम सब की कामना है। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।